हमको ऐसा है हमको आप छोड़िए अब जो।
आपने बताया था कि आपको कलकत्ता बहुत पसंद है, वो किस लिए पसंद है वो मैंने पूछा था। तो एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको बताना चाहता हूँ। <laughs> तो वही रुकेंगे। तो मैं सोच रहा हूँ कि सर को कलकत्ता इसीलिए पसंद है।
नहीं, नहीं वो बात नहीं, देखिए देखिए।
So hey guys, welcome back to the channel. आज की वीडियो में आप लोग का बहुत ज़्यादा वेलकम है। और आज की जो वीडियो है वो music स्पेशल है, क्योंकि आज जो हमारे साथ गेस्ट में है वो है मेरे गुरु, मेरे सर विमल कुमार भट्ट जी, जो कि संगीत के बहुत बड़े कलाकार हैं और आप लोग जानते होंगे, और जो नहीं जानता वो आज देख लो वीडियो, उनके बारे में सब कुछ मैंने यहाँ पे जो है आप लोग को बताने की कोशिश किया। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो sir welcome to the show, कैसे हैं आप?
जी हम अच्छे हैं।
आप थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन दे दीजिए।
जी मैं विमल कुमार भट्ट और हमारे पिताजी पंडित राम सेवक भट्ट, जो कि बहुत बड़े मतलब उस्ताद थे जो है, और प्रयाग संगीत समिति में थे जो है, डिपार्टमेंट थे जो है कथक डांस के, और उन्हीं सबने काफ़ी मतलब उनसे हमने मतलब विद्या हमने सीखी उनसे जो है, और चाचा हमारे पंडित राम सेवक भट्ट उनसे भी हमने मतलब सीखा जो है, और इस तरह से हमने जो है संगीत की विद्या हमने ग्रहण किया।
तो आपको जो है संगीत की जो वो थी कि एक संगीत की लाइन में ही जाना है, वो आपको कहाँ से आया? आपकी फैमिली से ही है?
ये हमें मतलब शुरू से ही मतलब हमारा मन मतलब संगीत में था जो है। हम में मतलब स्कूल में जाते थे जो है पढ़ने जो है, लेकिन हमारा ज़्यादातर मतलब ध्यान जो है संगीत में रहता था, और संगीत से ही हम हम रात रात में मतलब प्रोग्राम सुनने, जो बड़े बड़े मतलब कलाकार आते थे उनका प्रोग्राम सुनने के लिए संगीत समिति मतलब जाते थे।
हम्म, हम्म।
पास और मतलब कैसे मिल रहा है, मतलब क्या है। एक बार वो जो है मतलब जगदीश सिंह आए थे जो है, इनका प्रोग्राम सुनने के लिए हमारा बहुत मन हुआ, लेकिन हमारे पास मतलब पास न होने के कारण जो है हम वहाँ पर मतलब जा ही नहीं पाए। लेकिन फिर हमारे मतलब पिताजी थे, उन्होंने पास का मतलब अरेंज किया, और फिर उसके बाद हमने सुना उनका प्रोग्राम जाके, और उनका बारह एक बजे रात तक प्रोग्राम मतलब चला था, और हमने उनको प्रोग्राम पूरा सुना और उनसे मिले भी हम जो है, और हमें इतनी खुशी हुई थी जिनको जो है जिसका हद नहीं हमको।
तो आपने अपनी जो music की शिक्षा है, वो music की जो पूरी चीज़ थी वो आपने कहाँ से ली? मतलब कौन-कौन आपके गुरु थे?
देखिए हमारे मेन मतलब गुरु थे हमारे पिताजी। उसके बाद हमें जहाँ जहाँ उनका मतलब जो है कॉन्फ्रेंस है या मतलब प्रोग्राम है या मतलब जो भी है कथक डांस का या ठुमरी गायन जो है, तो हर जगह अपने पिता के साथ हर जगह मतलब जाते थे। कथक मतलब तबला बजाना, ठुमरी में तबला बजाना, और काफ़ी मतलब हमने भी रियाज जो मतलब किया जो है, जो कि आज उसी का फल मतलब हमें मिल रहा है।
तो सर बहुत बड़े कलाकार हैं, हम लोग उनकी जो झलक है वो वीडियो के बीच बीच में जो दिखाते रहेंगे, तो आप लोग जो वीडियो को पूरा देखना मिस मत करना, क्योंकि आगे जो काफ़ी अच्छी अच्छी और बढ़िया बढ़िया चीज़ें आने वाली वीडियो में। क्यों सर?
तो आगे बढ़ाते हैं वीडियो को। क्या आपके घर में सभी इस क्षेत्र में हैं?
देखिए हमारे घर में तो भट्ट खानदान तो पूरा हमारा है ही है जो है, लेकिन हमारा एक छोटा भाई है, वो मतलब ऑक्टोपैड बहुत अच्छा बजाते हैं और वो मतलब तमाम बाहर बाहर मतलब प्रोग्राम होता है उनका। और एक हम थे जो है और एक हमारा छोटा भाई और एक हमसे बड़े भाई, वो भी मतलब संगीत क्षेत्र में थे जो है, और उन्होंने भी काफ़ी मतलब प्रोग्राम वोग्राम मतलब किए जो है काफ़ी स्थानों पे। तो हमें मतलब तीन भाई थे और हमारे पिताजी और हमारे चाचा जो कि इस क्षेत्र में हैं।
तो music में जैसे काफ़ी सारे फील्ड है, जैसे वोकल हो गया, इंस्ट्रूमेंट हो गया, डांस हो गया, तो सब सबसे फेवरेट आपका कौन सा फील्ड?
देखिए हमारा मतलब जो है इंस्ट्रूमेंटल हमारा मेन है। तो इंस्ट्रूमेंटल में जैसे तबला हो गया, ढोलक हो गया, नाल हो गया और कीबोर्ड है, गिटार है, ये सब मतलब इंस्ट्रूमेंट में हमारा ज़्यादा वो होता था मन जो है, और उसको हमने सीखा भी जो है। हमने गिटार सीखा जो है, ये हमारा मतलब सीखने का बहुत मन था हमारा जो है। तो उसके बाद एक हमारे मतलब सर थे जो है मोनू सर, उनसे हमने गिटार मतलब सीखा जो है। और कीबोर्ड का भी तो वो तो वो मतलब हारमोनियम तुमको आती ही थी जो है, तो उसका बाकी चीज़ तो मतलब फिर पता हुई मतलब जाता है जो उसका, उसमें तो दिक्कत भई नहीं हमको जो है। और वोकल का भी मतलब हमको मतलब ज़्यादातर शास्त्रीय संगीत में ही हमारा मतलब जो है लगता ध्यान जो है, और वो हमें जो बहुत अच्छा लगता है जो है।
तो इसी बात पे आप एक छोटा सा भजन सुना दीजिए।
हमने अपना ये भजन जो है अपने पिता जी से हमने सीखा था जो है, इसलिए उनको मतलब आपको सुनाएंगे हम जो है। रघुवर आज रहो मेरे प्यारे, रघुवर आज रहो मेरे प्यारे। सीता सहित सुमित्रा नौदाने, सीता सहित सुमित्रा नौदाने, है कुटुंब से न्यारे रघुवर, है कुटुंब से न्यारे रघुवर, आज रहो मेरे प्यारे, रघुवर आज रहो मेरे प्यारे। जो तुमको वनवास दियो है, जो तुमको जो तुमको वनवास दियो है, करियो गवन साकार रघुवर, करियो गवन साकार रघुवर, आज रहो मेरे प्यार रघुवर, आज रहो मेरे प्यार। तुलसीदास प्रभु दूर गवन कीना, तुलसीदास तुलसीदास प्रभु दूर गवन कीना, चलत नयन जलधार रघुवर, चलत नयन जलधार रघुवर, आज रहो मेरे प्यार रघुवर, आज रहो मेरे प्यार रघुवर, आज रहो मेरे प्यार।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर। तो अपना सुबह से लेकर रात तक का जो आपका पूरा शेड्यूल रहता है वो बता दीजिए कि दिन में कैसा आपका रहता है पूरा सुबह से रात तक।
नहीं, सुबह तो मतलब स्कूल रहता हमारा जो है, तो सवा सात बजे से लेकर मतलब साढ़े बारह बजे तक स्कूल रहता है। इसके बाद घर आते हैं, खाना वाना खा के फिर चले फिर हमारा फिर जो है कोचिंग शुरू होती है। शाम को सात आठ मतलब बज जाता है हमको जो है, मतलब आते आते रात हो मतलब जाती है जो है।
ये रोज का है?
ये हमारा रोज़ का है जो है, मंडे टू संडे पूरा हमारा पूरा बिजी रहता है जो है।
बाप रे।
और हमारा थोड़ा कुछ ऐसा मिजाज ही है, थोड़ा कुछ हमको थोड़ा कुछ हंसी भी आती है, आप लोग क्षमा करिएगा इसके लिए, मतलब हंसने में थोड़ा वो है, बाकी और मतलब ऐसा कुछ नहीं है।
<laughs> सर आप अपने बचपन बताइए, बचपन आपका कैसा रहा?
देखिए बचपन में तो थोड़ा हम लोग मतलब चार भाई चार बहन थे जो है, दिक्कतें मतलब आई जो है। और उस समय हम लोग फिर जब अपने थोड़ा कुछ मतलब करने लगे जो है तुम्हारे पिताजी को, हमारी माता जी को कुछ मतलब हम लोग से आसरा हो गया फिर। और इसीलिए अब अब बताइए चार भाई चार बहन मतलब अब उनका लोग पूरा खर्च भाई अकेले मतलब कमाने वाले जो है पिताजी हमारे थे जो है। लेकिन थोड़ा हम लोग जब बड़े होने लगे, प्रोग्राम वोग्राम को कुछ मतलब करने लगे, तो उस दौरान थोड़ा कुछ घर की जो है हालत थोड़ा अच्छी हो गई जो है। और फिर भगवान ने फिर आगे फिर हम लोग को बढ़ाया जो है, और आज ईश्वर की मतलब इतनी कृपा है कि सब पूरा आनंद है जो है, मज़ा है।
अब आप अपने बारे में बताइए, बचपन में आप कैसे थे?
<laughs> हम बचपन में थोड़ा बहुत ज़्यादा क्या अब, अब क्या बताएं आपको, काफ़ी मतलब जो है शैतानी बहुत ज़्यादा मतलब करते थे।
अच्छा।
और अपने भाइयों में सबसे सबसे शैतान हम ही थे जो है, मतलब काफ़ी मतलब अपने भाइयों को सताना जो है।
<laughs>
और हम लोग पहले ये हम लोग अलोपी बाग में रहते थे, तो वहाँ पर आपको बता देंगे कि काफ़ी वहाँ बहुत बड़ा मतलब जो है वो था, बंगला था वहाँ पे, तो हमारे चचेरे चाचा को मिला था वो, तो हम लोग वहीं रहते थे जो है।
अच्छा अच्छा।
और उसमें काफ़ी अमरूद का पेड़ था, मतलब शरीफा का पेड़ था जो है, और पपीता था जो है, मतलब काफ़ी बहुत बहुत सारे पेड़ थे वहाँ पे आम उम का।
हम्म।
तो हम लोग को जब ज़्यादा जैसे भूख लगती थी तो हमारा एक पेड़ बहुत अच्छा था जो है, जो पेड़ मतलब अंजीर का था वो, तो अंजीर काफ़ी उसमें बड़ी बड़ी अंजीरें होती थी जो है, और उस अंजीर को हम बहुत खाते थे।
अच्छा।
और एक दो पेड़ और अपने हिस्से में <laughs> लिए थे, जिससे जिसमें अच्छे से मतलब अमरूद होते थे।
<laughs>
अमरूद में छत पे मतलब चढ़ के या पेड़ पे चढ़ के जो है अमरूद खाना।
हम्म हम्म।
और उसके क्या है बाद अब वे हमारी अम्मा मतलब जो है तो हम लोग पर बहुत ध्यान मतलब अब इतने सारे भाई बहन थे जो है तो उतना ध्यान भी नहीं मतलब रहता था उनका। लेकिन हमारी माँ ने ही जो है हम लोग को काफ़ी आगे बढ़ाया जो है, और स्कूल स्कूल मतलब भेजती थी। स्कूल से <laughs> मतलब हम लोग अगर जाते थे स्कूल और कहीं अगर वहाँ संगीत के अगर मतलब टीचर रह जाते थे तो हम कभी मतलब क्लास नहीं करते थे, हम केवल music में ही <laughs> मतलब घुसे रहते थे। और टीचरों की मतलब शिकायत मतलब होती थी, बताइए ये जो है आते हैं मतलब ना हम मतलब हिंदी पढ़ते हैं, ना इंग्लिश पढ़ते हैं, ना कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं, ये केवल जो है बस संगीत कक्ष में रहते हैं जो है। तो काफ़ी इसमें सबको अब एग्ज़ाम जब आने वाला होता था तो उस समय मतलब थोड़ा मतलब क्लास व्लास मतलब अटेंड मतलब करते थे। तो सभी टीचर बोलते थे जाओ भैया अब तुम क्या मतलब पढ़ोगे जो है, अब तुम जाओ अपना जो है तुम संगीत में जाओ। तो हम कहते थे भैया हमको संगीत से प्यार है, मतलब हमको पढ़ाई भी हमने मतलब किया जो है, बीए तक हमने पढ़ा भी जो है।
लेकिन काफ़ी रुचि हमारी जो है शुरू से ही मतलब संगीत में थी जो है।
आप ऑलराउंडर है, हर चीज़ आपको इतनी अच्छी आती है music में, तो आपको कभी ऐसा मन नहीं किया कि चलो पिक्चर में काम करते हैं, या फिर अगर आपने किया तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
नहीं, हम हम पहले अपने ये हमारे लखनऊ में मौसिया रहते हमारे जो है, तो वहाँ मतलब भातखंडे में है जो है, हमारे भाई भी वहाँ पे हम भातखंडे संगीत महाविद्यालय में है जो है, तो हम वहाँ पर मतलब कम से कम छः सात महीना वहाँ पे हम थे।
हम्म।
तो एक वहाँ पर मतलब दिवाली स्टूडियो थी जिसमें मतलब जिसमें हमने काफ़ी पिक्चरों जैसे मतलब गढ़वाली फिल्म जो है, काफ़ी फिल्मों में भी हमने तबला वबला बजाया उसमें जो है। और और करते करते फिर वहाँ फिर हमने तीन चार हमने जो है ज्वाइन मतलब किया जो है स्टूडियो। काफ़ी अच्छे से लोग आते थे वहाँ पे जो है, और हमने छः सात महीना वहीं हमने बिताया जो है। बहुत ज़्यादा हमने रिकॉर्डिंग मतलब किया वहाँ पे जो है। और फिर उसके बाद फिर हमारी अम्मा ने यहाँ बुला लिया हमको, तुम यहाँ मत चले आए। फिर यहाँ भी फिर हम जो है मतलब काफ़ी स्कूलों में मतलब जैसे जो शाम वाले स्कूल चलते हैं जो है, तो शाम वाले स्कूल में तीन चार स्कूल पकड़े थे जो है, हफ्ते में दो बार एक दिन ऐसे ऐसे मतलब तमाम करते थे जो है। और दरअसल मेन बात क्या है कि हमको इंस्ट्रूमेंटल्स क्या है कि जैसे गिटार, कीबोर्ड, तो इस समय ये इसी का मतलब चला नहीं चल रहा है जो है।
हम्म।
और आज का जो बच्चे हैं जो है वोकल जो है ऐसे मतलब क्लासिकल है जो है, बहुत कम पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि जो कि मतलब शास्त्रीय संगीत को समझते हैं और शास्त्रीय संगीत अपने बच्चों को बेस मतलब पकड़ाना चाहते हैं जो है। तो तो इसीलिए हमको इतनी खुशी होती है जिस पेरेंट्स को मतलब ये होता है कि हमारा बच्चा मतलब जो है शास्त्रीय संगीत सीखे, आगे बढ़े जो है। देखिए पिक्चर उच्चर वाले गाने तो मतलब वो सब आएंगे जाएंगे, मतलब उससे कुछ नहीं होता। लेकिन ये अगर एक बार शास्त्रीय संगीत आपने सीख लिया तो आपको अपने से गाना बजाना आ जाएगा, क्योंकि मतलब से जितने उसमें स्वर होते हैं, जैसे शुद्ध स्वर हो गया, विकृत हो गया, कोमल हो गया, तो ये सब जब माइंड में आपके जब मेकअप करने मतलब लगेंगे तो आपको अपने से मतलब कीबोर्ड हुआ या मतलब है और चीज़ों पे, पे भी आपका मतलब, और ऐसे तो तुम्हारा मतलब इंडियन वेस्टर्न दोनों मतलब सिखाते हैं हम जो है, और ज़्यादातर अब लोग जो है वेस्टर्न पे ही मतलब सीखते हैं जो है। अभी बहुत कम लोग इतना है कि मतलब वोकल मतलब क्लासिकल सीखें जो है, और लेकिन हम तो मतलब वोकल और वोकल्स और ये इंस्ट्रूमेंटल मतलब क्लासिकल मतलब जैसे कीबोर्ड पे राग बजाना जो है, जैसे ये आपका सुर भारती ये कला केंद्र ये कलकत्ता का है, वेस्ट बंगाल, तो यहाँ से फॉर्म भरवाते हैं जो है, और संगीत समिति से फॉर्म भरवाते हैं जो है।
और भातखंडे का भी है, वहाँ से भी तो एग्ज़ाम है। और जितने भी मतलब ये मतलब जैसे ये ये प्रतियोगिता होती संगीत की तो उसमें भी बच्चों को मतलब पार्टिसिपेट मतलब कराते हैं जो है। और बच्चे हमारे जो है, अब हम तो नहीं बोलेंगे जो है, हमको उससे क्या बोलना जो है, तारीफ़ करने साधन है हमको, लेकिन हमारे सब बच्चे फर्स्ट आते हैं जो है, इतना है। और चाहे किसी इंस्ट्रूमेंट में हो, सब एकदम।
आजकल काफ़ी पेरेंट्स हैं जो अपने बच्चों को कहते हैं कि music जो है थोड़ा साइड करो और पढ़ाई में ज़्यादा फोकस करो, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहते हैं कि मतलब जो एकदम ही हटा देते हैं कि music छोड़ो, सब उनके लिए खाली पढ़ाई पढ़ाई और कुछ नहीं है, उनके लिए आप क्या कहना चाहते हैं?
या तो फिर ऐसे है मतलब जगह हम नहीं मतलब जाते फिर जो है। जब लोग मतलब देखिए संगीत क्या चीज़ है, संगीत इतनी बड़ी मतलब ये समस्याओं का समाधान है ये जो है। लोग जो है तो सोचते हैं मतलब संगीत जो है तो ये इसको नहीं मतलब करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, लेकिन ये सब पहले था जो है। अब क्या है कि अब से अब इतने मतलब हर फैमिली के लोग मतलब सोचते हैं कि हमारा बच्चा कुछ मतलब एक्स्ट्रा मतलब कुछ डिप्लोमा करे जो है, कुछ एक्स्ट्रा सीखे जो है, तो इसलिए या तो स्पोर्ट में मतलब उसको भेज देते हैं या फिर मतलब music में उसको मतलब डाल देते हैं जो है। और पेरेंट्स भी आजकल अब पहले जैसे मतलब नहीं है कि हमारा बच्चा कुछ सीखे ना जो है। अब आपको बता दें कि ज़्यादातर लोग इस समय संगीत और मतलब खेल कूद पे ही मतलब ध्यान देते हैं और इसको करना ही चाहिए। संगीत को मतलब आगे बढ़ाना मतलब चाहिए जो है, क्योंकि हर क्षेत्र में बच्चों का और मतलब हर जगह मतलब अगर वो अच्छे से मतलब पास होते हैं तो उनका सर्विस में भी काम आता है जो है, जो डिप्लोमा होता है जो है। तो इसलिए मतलब करना चाहिए, सबको संगीत सीखनी चाहिए जो है। संगीत एक बहुत अच्छी मतलब वो है, इसलिए संगीत में आदमी को ज़्यादा मतलब ध्यान मतलब देना चाहिए।
तो आपको आजकल के गाने पे आपका क्या कहना है? आजकल के गाने पसंद है या फिर पुराने गाने पसंद थे?
लेकिन पसंद तो हमें देखिए ऐसा है ना कि जैसे ये तो हमारी पसंद मतलब है ही नहीं है, इसलिए आपको बता दें पसंद इसलिए मतलब नहीं है कि अगर हम देखिए हमारा सिखाना है जो है, आप जो है तो अगर हम जैसे आजकल के जो पिक्चर जो गाने आ रहे हैं जो है, बच्चे उनको ही मतलब सीखते हैं जो है।
हम्म।
जैसे हमने पुराने गाने सिखाना स्टार्ट करते हैं जो है, अरे सर इसको तुमने सुना ही नहीं अभी तक जो है, अरे तुमने कहा बेटा ठीक है, तो उनके क्या मतलब पेरेंट्स बोले अरे सर ये तो सुना नहीं है। अब बताइए सब ये सब इतने अच्छे मतलब गाने हैं जो है, पुराने गाने मतलब किशोर दा जी के जो है, जैसे ये ये अब ये मेरे महबूब कयामत होगी। अब ये सब इतने अच्छे गाने हैं, लेकिन इनको अगर अब ये पेरेंट्स बोलने थे सर अभी तुम्हारा बच्चा इसको सुना ही नहीं, आप जो है जैसे पसोरी है, देवा देवा है, नए नए मतलब फ़िल्में के पिक्चर वाले गाने, अगर वो सब बोलते हैं तो तुरंत बोल देते अरे सर हाँ सुने सुने इसको, हमने सुना सर जो है। अब जैसे ये हो गया, वो मेरे दिल के चैन, अभी अभी परसों वाली बात थी, हमने जो है हमने गिटार सिखाना चाहा, लेकिन वो चीज़ हमारे, हमने सोचा कि भाई चलिए ये अच्छा मतलब सॉन्ग इसको मतलब बता दें, लेकिन वो वो बच्चा बैठा हुआ है, हमने कहा <laughs> कहा बेटा बजाओ उसको जो है, कहे नहीं इसको सर हमने सुने नहीं सर जो है।
अच्छा अच्छा। हम्म।
अच्छा हमका ठीक बेटा, तो फिर कौन सा बताएं फिर आपको जो है, कहे सर पसोरी का। हमका अच्छा पसोरी का गाना हो गए। तो ये सब उनका, ये सब आजकल बच्चों को चॉइस, हाँ नहीं ठीक भी है जो है, लेकिन पुराने गाने ये सदाबहार गाने, और ये चीज़ अभी ये जितने नए नए एल्बम आते हैं, ये मतलब गाने आते हैं जो है, वो सब बच्चों के ही लिए है जो है। अब लेकिन जो जैसे और लोग और बच्चे सीखते हैं जो है, तो वो सब ज़्यादातर जो है पुराने गाने सीखते हैं। तो, तो इसमें क्या होता है, पुराने गाने में कुछ अलग मतलब मेलोडी आती है और कुछ अलग मतलब एंजॉय होता है जो है। तो हम मतलब संगीत को वो नहीं बोलेंगे कि, कि, कि क्या है जो है, भाई देखिए सीखने की जो अच्छा बच्चों की रहती है वो हम मतलब सिखा देते हैं बच्चों को। ये हमारी कोशिश रहती है जो है कि अच्छा बताएं बच्चों को।
आप हनी सिंह को जानते हैं?
हाँ हाँ
अभी हनी सिंह जो है वापस आए हैं, उन्होंने कम बैक किया है, काफ़ी सारे नए गाने ला रहे हैं वो, उनके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
आ रहे तो अच्छी बात है जो है, वो भी अपने स्थान पे ठीक है, लेकिन हमको ज़्यादातर गाना जिससे ही अच्छा मतलब लगता है अरिजीत सिंह का जो है, और के के साहब का जो है, और पुराने में जो है ये मोहम्मद रफ़ी साहब और किशोर दा जो है, इन सब का बहुत अच्छा लगता है गाना सुनने में।
हनी सिंह और बादशाह जो है वो आपने सुना हो काफ़ी, वो उनके बीच में चलता रहता है, तो उस पर आपका क्या कहना है?
अब हमको ज़्यादा जो है ये सब की जानकारी मतलब है नहीं है जो है, इस बारे में हम नहीं बोल पाएंगे कुछ।
<laughs> सब बीटीएस को आप जानते हैं?
इसको नहीं
ये कट कर देना। <laughs> आपके जो है कई सारे वीडियो जो है यूट्यूब पे हम लोग सुन डालते हैं और आपने आपने बहुत सारे वीडियो डाले हैं। जिससे जिसने नहीं देखा है कामनी श्रीवास्तव चैनल पे जाके देख सकते हैं। सर के काफ़ी सारे वहाँ पे जो है वीडियो डाले हैं, मैंने भी सर के साथ थोड़ा बहुत किया है <laughs> तो आप देख सकते हैं उसको। तो सर
लेकिन आपने भी मतलब बहुत अच्छी ढोलक बजाई है जो है, और उसमें कीबोर्ड में भी आपने जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ मतलब किया है जो है भजन में, बहुत अच्छा मतलब पूरा तालमेल खा रहा पूरा जो <laughs> नहीं नहीं।
थैंक यू सर. सब सब सर ने सिखाया है। रिकॉर्डिंग करने के पहले हम लोग सब एकदम तैयारी करते हैं, काफ़ी मज़ा आती है। तो वहाँ पे जो है म्यूज़िक वीडियो जो है वहाँ पे आने वाली है और आगे फ्यूचर में आएगी, और आप लोग जो उसको सब्सक्राइब करके रख लो आगे जो है सुनने के लिए, सर के साथ, मेरे साथ और बड़ी मम्मी मेरी उनके साथ। तो चैनल का नाम है कामनी श्रीवास्तव, जाके आप सर्च कर सकते हैं। तो जैसे सर आप music के teacher भी हैं, आपको ट्यूशन, आप ट्यूशन भी जाते हैं बच्चों को पढ़ाने, तो एकदम हेक्टिक नहीं हो जाता होगा आपका पूरा दिन? जैसे रात में आते हैं आपको लगता होगा बहुत ज़्यादा हो गया आज तो।
सर नहीं, जैसे मतलब कोई कोई दिन हमारा ऐसा होता है, जैसे शनिवार हो गया और रविवार हो गया, ये दो दिन एकदम बहुत ज़्यादा एकदम मतलब दिन तो हमारा पूरा ही बिजी है, लेकिन संडे को बहुत ज़्यादा हो जाता है बिजी जो है, और एकदम बिल्कुल फिर एकदम मन होता है कि जाएं कि ना जाएं, जाएं कि ना सिखाएं कि ना सिखाएं।
हाँ सर। हम्म।
अब उसको काफ़ी मतलब जो है दिमाग सोचना पड़ता है, लेकिन फिर हम सोचते हैं हफ्ते में एक बार या आ रहे हैं या मतलब दो बार आ रहे हैं, तो मतलब किसी को फिर ये ना हो मतलब सर आप मतलब आए कि क्यों नहीं, मतलब बोलने के चांस मतलब जो है हम नहीं बोलते थे जो है। हम भले थक जाएंगे मतलब सब कुछ हो जाएगा एकदम बिल्कुल काफ़ी, लेकिन हम जो है कहीं का जो है ये नहीं कि, कि हम वहाँ पर जाए ना आज मतलब आज का जो है नागा मार दें या मतलब कुछ कर दें, तो ऐसा नहीं मतलब करते हम जो है। और संडे को मतलब सैटरडे संडे एकदम काफ़ी हमारा मतलब बिजी रहता है, क्योंकि स्कूल से ही मतलब जो है हम निकलते निकलते हमको एक सवा एक हो जाता है जो है, बस वहाँ से बाइक स्टार्ट करे तो उसके बाद सीधे मतलब कोचिंग पढ़ाना स्टार्ट। तो इसलिए जो तो वो उतनी इतने सालों से कर रहे हैं ना कि अब हमको ये सब में कुछ नए मतलब ये नहीं होता कि हम बहुत थक गए या मतलब काफ़ी वो हो गए, लेकिन वो मतलब एनर्जी हमारी मतलब बनी रहती है जो है। हाँ ये है कि मतलब ये होता है कि कभी कभी ऐसा होता है कि यार आज जाए कि ना जाए, इच्छा नहीं हो रही जाने की जो है काफ़ी।
हम्म।
भाई देखिए आप अगर देखिए हर लोग हफ्ते में एक बार छुट्टी मतलब करते हैं, संडे को सब सब करते हैं, लेकिन हमारा क्या होता है कि संडे ही हमारा बिजी हो जाता है जो है।
तो इसलिए काफ़ी मतलब बिजी होने के साथ साथ फिर बहुत मजबूरन काम मतलब करना पड़ता है जो है, क्योंकि हम भी सोचते हुए भाई मतलब हफ़्ते में एक बार मतलब हम अपने घर में रहें, परिवार के साथ रहें जो है।
सर हफ्ते में आप सा, सातों दिन काम पे जाते हैं तो फैमिली पे आप कुछ नहीं कहते फैमिली कुछ नहीं कहती आप पे कि
हमारा साथ नहीं, फैमिली मतलब कहती मतलब क्यों नहीं है, बहुत कुछ कहती है फैमिली, लेकिन उसको बर्दाश्त करना पड़ता है जो है।
हाँ। <laughs>
और उसको मतलब बाद में फिर वो भी मतलब जैसे हम अगर कभी जैसे छः बजे घर आ गए या सात बजे तक आ जाते हैं जो है, तो उस दौरान फिर अब देखिए जो भी लोग जाते हैं घूमने फिरने वो शाम में ही जाते हैं, तो इसलिए छः बजे तक आए अपना जो है भैया चलना है जो है तैयार हो जाओ चलें जो है।
हम्म हम्म। ऐसा कौन सा दिन था जिसमें आप जिस दिन आप बहुत ज़्यादा लेट हो गए कौन सबसे लेट आप घर पहुँचे उस दिन वो कौन सा कब हुआ था?
वो जो हमारा तो देखिए वो जैसे कई के ऐसा हो जाता है दिन कि जो समय जैसे अब फ़ोन आ गया हमारे पास कि आपको हमारे साथ मतलब प्रोग्राम में चलना है।
हम्म।
अब घर में सब आसरा है कि इतने बजे आने का समय है, उनका आठ बजे आने का समय है, जो साढ़े आठ बजे आने का समय है, लेकिन वो सब जो है तो हमारा एक जोड़ी मतलब तबला वो जो हमारे ऑर्गेनाइजर साहब हैं उनके यहाँ रखा रहता है।
हम्म।
कोई प्रोग्राम हुआ तो वही फ़ोन मतलब हमको सुबह ही मतलब करते हैं फ़ोन जो है कि आज आपका का मतलब प्रोग्राम हमारा चल रहा जो है। तो उसके बाद हम घर पर फ़ोन मिलाते हैं भैया कि आज हम अब रात में आएंगे। अब रात में एक बार हम बहुत ज़्यादा मतलब गए थे वहाँ चांदपुर सलोरी, वहाँ प्रोग्राम था जो है, पानी बड़ा पानी तो भयंकर बरस रहा था। और वो दरअसल हम लोग के, के लिए आने वाली थी कार जो है, कार मतलब आई नहीं जो है। अब बताइए एक मतलब बाइक पे इतना भारी उनका जो हमारे बॉस हैं उनका हारमोनियम था, हमारा तबला इतना भारी जो है, एक बाइक <laughs> दो दो चीज़ लादना एकदम पूरा पैर तो एकदम हो गया।
हम्म।
अब सिविल लाइन से मतलब हम लोग गए थे बस चांदपुर सलोरी गए थे, अब वहाँ पानी बरस गया, वहाँ इतना ज़्यादा मतलब सड़कें ख़राब थी वहाँ की कि तबला इधर झुक गया है, हारमोनियम इधर झुक रहा है जो है, कैसे कैसे संभालते संभालते पहुँचे वहाँ।
हम्म। हम्म।
फिर मतलब प्रोग्राम हो गया। अब इतनी ऑडियंस वहाँ खुश हो गई कि एक और एक और। अब जो है हमने अपना तबला हमने बंद कर दिए। वो वो फिर बोले करे भाई अभी एक दो और मतलब हो जाए, आप मालूम है कि आप थके हैं जो है।
हम्म।
हम कहा भैया आओ हमारी जो है बॉडी के <laughs> पूरी ख़त्म हो गई है, हमको ऐसा है हमको आप छोड़िए अब जो है। और बारह बज गया, वहाँ से फिर निकलते निकलते हमको एक बज गया। वहाँ से फिर आए, फिर उन्होंने छोड़ा, फिर वह, फिर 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 मतलब घर तक छोड़े वो छोड़ा उन्होंने जो हमको आके घर से फिर जो है कम से कम दो बजे रात में।
हम्म। बाप रे।
मतलब कई बार ऐसा हुआ हमारे साथ जो है, जैसे आर्मी में कोई मतलब फ़ंक्शन होता है जो है तो उस उस फ़ंक्शन में में भी हम ही लोग मतलब उसको अरेंज करते हैं जो है। तो वहाँ भी ऐसे बारह बज गया या मतलब साढ़े बारह, जब महफिल एक बार जम गई तो फिर चल रहा प्रोग्राम भाई, उसमें क्या दिक्कत है जो है।
हम्म।
तो रात में तो काफ़ी हम कई बार मतलब प्रोग्राम से वापस हुए जो है।
तो हम लोग एक छोटा सा रैपिड फायर राउंड खेलते हैं आपके साथ, तो उसमें क्या होता है कि मैं सवाल पूछूंगा और आपको उसका जवाब देना पड़ेगा, ठीक है? <laughs> तो आपका फेवरेट फूड क्या है? खाना, फेवरेट खाना?
हमारा देखिए पहले तो मतलब जैसे राजमा है, छोला है और क्या नाम से पूड़ी है और ये सब, तो ये सब हमारा जो तो पहले बहुत खाते थे जो है।
हम्म।
अब सब मेन हमारा यही खाना था जो, लेकिन अब सब बिल्कुल कम हो गया बिल्कुल।
अच्छा अच्छा। यूट्यूब देखते हैं?
हाँ।
तो यूट्यूब में किसको देखते हैं?
तो में ऐसे हम लोग का वही जैसे कोई संगीत का या मतलब कुछ हमको कुछ मतलब सर्च करना उसमें, या आप लोग का चैनल मतलब चैनल मतलब हम तो उसमें सभी जो है देखते जो है।
हम्म।
और जैसे Instagram है जो है और फेसबुक है जो है, जब समय मिलता है जब मैं घर पहुँचते हैं तो आधा एक घंटा थोड़ा इसमें।
हम्म। हाँ। <laughs> तो आपकी फेवरेट प्लेस मतलब पसंदीदा जगह कहाँ पे है? कोई पसंदीदा जगह है आपकी?
हमारा सबसे अच्छा मतलब मैं बच्चा अच्छा लगता है जो है कलकत्ता।
हम्म। कलकत्ता। अच्छा।
कलकत्ता है, लखनऊ के, क्योंकि मतलब वो बहुत अच्छा लगता है वो।
क्यों?
हम गए तो हर जगह जो है मतलब एग्जामिनर बन के मतलब जो है जैसे ये संगीत समिति के एग्जामिनर भी है और सुरो भारती के हैं, तो हमको मतलब साल में एक बार मतलब जाना होता है बाहर, मतलब बच्चों को एग्ज़ाम लेने जो है।
हम्म। सर ऐसा कभी हुआ है कि जैसे आपको जाना पड़ा, आप जैसे एग्ज़ाम लेने के लिए आपको जाना था और वो वाला कोई किस्सा जो बहुत मज़ेदार हो, वो किस्सा कोई सुना दीजिए।
अरे एक बार के, के बाद मतलब गए थे वहाँ, लखनऊ गए थे,
हाँ। हाँ।
तो लखनऊ में दरअसल एक सेंटर मिला था विकास नगर का जो है, और एक मिला था मतलब इंदिरा नगर का।
अच्छा अच्छा।
तो वहाँ तो ठीक था जो है, वहाँ तो हमारे मतलब का सब पूरा था, वहाँ वहाँ पे वोकल था, इंस्ट्रूमेंटल था जो है।
हम्म। हम्म।
और देखिए कथक मतलब कथक तो हम काफ़ी मतलब बजाते थे उसमें अपने पिताजी जी के साथ जाके।
हम्म हम्म,
और मतलब कई प्रोग्राम भी करे मतलब कथक में तबला बजाते थे हम जो है अपने फादर के साथ।
हाँ। हम्म।
राग तो सभी अच्छी होती है, लेकिन इसकी कुछ बंदिशें ऐसी हो जो है जो हमको बहुत ही मतलब सुनने में आनंद आता है जो है।
हम्म।
मतलब राग तो सभी अच्छी है मतलब जो है, लेकिन कोई कोई राग ऐसी होती है कि जो दिल को छू लेती है।
बिल्कुल। पसंदीदा।
हाँ पसंदीदा <laughs> राग हमारी है, बहुत मज़ा आता है हमको मतलब। अभी तो ये बस शॉर्ट में हमने आपको मैं सुनाया जो है, लेकिन हमने वो चीज़ हमारे दिमाग में आ रहा था तो हमने सोचा कि आपको मतलब सुना दें थोड़ा हल्का फुल्का।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। अब थोड़ा अपने सवाल पे वापस आते हैं। मैंने आपसे पूछा था कि आपको, आपने बताया था कि आपको कलकत्ता बहुत पसंद है, वो किस लिए पसंद है वो मैंने पूछा था। तो एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको बताना चाहता हूँ। मैं अभी सर के साथ कुछ काम से कलकत्ता गए थे, तो वहाँ पे मैंने कहा सर आप कलकत्ता जा रहे हो तो कैसे कहीं वहाँ पे क्या है? सर ने कहा कि मेरी जो वाइफ है उनका घर वहाँ पे है। <laughs> तो वही रुकेंगे। तो मैं सोच रहा हूँ कि सर को कलकत्ता इसीलिए पसंद है।
नहीं नहीं, वो बात नहीं, देखिए देखिए वहाँ क्या है ना कि दरअसल बहुत शांति है वहाँ पे जो है।
हम्म।
कई जगह जैसे बी एन आर है जो है, हाइड रोड है और ईडन गार्डन है जो है, ये सब जगह इतना मतलब घूमने में इतना आनंद आता हमको जो है।
हाँ।
हम मतलब कई सिटी गए जो है, लेकिन वो मतलब मज़ा तो सभी जगह आता है, लेकिन जो है अपने अपने पसंदीदा वो है, अपनी पसंद है जो है।
हम्म। बिल्कुल।
तो हमको वहाँ एक एक उधर और एक लखनऊ, दो जगह जो है बहुत अच्छा लगता है हमको जो है।
हम्म। हम्म।
हमको अगर हर वहाँ का हर साल का सेंटर मिल जाए, मतलब एग्जामिनर अगर हमको हर साल वहाँ बना के भेज दिया जाए, हर साल जाए हम बहुत खुशी खुशी जाएंगे और बहुत एंजॉय मतलब करेंगे वहाँ पे, क्योंकि वहाँ हमारा ससुराल भी है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल। तो सर पसंदीदा जगह जो है वो आप इलाहाबाद में आपकी कौन सी है?
अब इलाहाबाद तो हमारा जन्मभूमि है जो है, हमारे पिताजी तो मतलब झांसी के थे जो है, फिर हम लोग यहाँ पैदा हुए, यही सब चीज़ मतलब पढ़ाई लिखाई सब यही, सीखना साखना सब यही हमारा जो है।
हम्म। अच्छा अच्छा। जी।
तो इलाहाबाद तो अपना अच्छा है ही है जो है। देखिए जहाँ काम रहता है वो शहर मतलब सबसे अच्छा होता है, जहाँ काम नहीं है वो ठीक है, लेकिन जो है भाई यहाँ हमारा मतलब पूरा काम है, सब चीज़ चीज़ें हैं जो है, यहाँ हमारे भाई बहन भी यहीं मतलब रहते हैं जो है।
हम्म हम्म।
तो हमको तो यहाँ पर बहुत अच्छा लगता है अपना। इलाहाबाद तो अपना तो सिटी है जो है, मैं यहाँ क्या आदत हो तो ये अच्छा है।
तो सर मैंने आपसे मैंने आपको सुना है कि आप दूरदर्शन में भी आए थे, मतलब टीवी में आप शोज़ आता है आपका, तो उसमें एक बार आपने किस्सा मुझे बताया था कि दूरदर्शन में आपका शूटिंग था, तो उसमें जो है आपका कुछ मेकअप लगाया तो कुछ ज़्यादा मेकअप करा, आपने मना किया था मेकअप मत करिए, वो वाला किस्सा थोड़ा बता दीजिए।
हम्म। दरअसल <clears throat> दूरदर्शन में तो दो बार हमारा मतलब प्रोग्राम हुआ जो है और टेलीकास्ट भी हुआ जो है।
जी। हम्म।
और उसके बाद वहाँ जाने के बाद हम लोग को मतलब मेकअप रूम के अंदर ले गए और मेकअप करने लगा।
हम्म।
अच्छा हमारे में आदत है कि हम कभी पाउडर उडर सब चीज़ हम अपने फेस में नहीं यूज़ करते जो है।
आज नहीं लगा सर ने खाली बाल झाड़ा था।
हाँ बस तो हमारा बस हम ज़्यादा ये चक्कर में नहीं रहते जो है। बहुत साधारण जितने जो है हम मतलब साधारणता से मतलब रहते हैं, वही मज़ा हमको अपने उसमें आता है।
हम्म सिंप्लिसिटी। हम्म।
मतलब दिखावटी पर नहीं करते तो हमने वो कहीं करे नहीं मतलब आपको तो मतलब कैमरे के सामने सामने जाना है।
हम्म। टीवी पे आना है,
आपको सब लोग देखेंगे, थोड़ा मेकअप कर लीजिए। अब मेकअप पहले तो वो क्या होता है, वो मतलब लगा दिया पूरे।
फाउंडेशन।
फाउंडेशन वो लगा दिया। फिर उसके बाद फिर अब उसको से हम बैठ के पूरा मतलब करने लगे।
अच्छा अच्छा।
लेकिन हमने कहा अरे बस क्या करिए जो है कहीं नहीं मतलब आपको मतलब भाई वो उनका मतलब डायरेक्टर साहब का आर्डर है मतलब कि जितने आर्टिस्ट आए हैं सबको मतलब बिल्कुल एकदम अच्छा मेंटेन मतलब करो।
हम्म।
हमने कहा ठीक भैया <laughs> तो जो है तो एक बार यहाँ पे था और एक बार लखनऊ गए थे हम लोग दूरदर्शन।
हम्म हम्म।
तो वहाँ भी मतलब हम लोग का एक सीरियल हम लोगों ने मतलब किया था जो वहाँ पे वो बरगद तले
अच्छा अच्छा।
नाटक था जो है तो उसी का मतलब music का जो है पूरा डायरेक्शन हमारा था वहाँ।
हम्म। अच्छा अच्छा म्यूज़िक डायरेक्शन।
तो दिए थे तो बाद में फिर वो भी वो लोग कहे करे भाई यहाँ भी होना है जो है।
हम्म।
तो हमने कहा भैया देखे अब ये उन्नीस सौ मतलब ऐसे पंचानवे होगी या छियानवे की बात है। उस समय नहीं और मतलब ये धीरे था हमको मतलब सन नहीं याद आ रहा है।
हम्म हम्म।
तो उसके बाद उन्होंने कहा कि नहीं मतलब आपको मतलब जो है ये का तो उस समय बहुत मतलब छोटे भी थे जो है ना ज़्यादा ऐसे नहीं थे जो तो वहाँ भी उन्होंने मतलब मेकअप कप किया जो है तो वहाँ भी हमने कहा चलो भैया।
अच्छा अच्छा। <laughs> या तो इसी के साथ सर काफ़ी अच्छा लगा आपके साथ बात करने में, और काफ़ी अच्छी आपने जो सिंगिंग की और यहाँ पे जितना भी अपना जो प्रदर्शन किया बहुत अच्छा लगा मुझे। और मुझे मस <laughs> और मुझे यकीन होगा कि आप लोग को भी काफ़ी इंजॉय करने को मिला होगा और आपने भी काफ़ी इंजॉय किया होगा।
धन्यवाद आपको उसके लिए।
और हम लोग जो है इस video को यहीं तक रखते हैं, काफ़ी लंबी video हो चुकी है वैसे ही। और आप लोग जो है आगे की वीडियोस भी देखते रहना, काफ़ी अच्छी अच्छी और भी वीडियोस आने वाली है। और अब हम जो जो है सर को एक अवार्ड गिफ्ट करना चाहते हैं जो हम लोग अपने शुरुआत से करते आ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
ये। तो भाई इसी वीडियो के साथ मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड स्टे ट्यून्ड।